Good morning students. Today we will start our new chapter षष्ठ पाठ, अर्थात सिक्स्थ लेसन, छठवां पाठ। और इस चैप्टर का नाम है छात्र पठति, अर्थात विद्यार्थी या छात्र पढ़ता है। बच्चों, इस चैप्टर को पढ़ने से पहले हमें कारक के बारे में जानकारी प्राप्त कर लेना है, क्योंकि ये जो चैप्टर है ये कारक से रिलेटेड है। तो बच्चों, हम लोग संक्षिप्त जानकारी प्राप्त कर लें कि कारक किसे कहते हैं। तो क्रिया के साथ जिन शब्दों का प्रत्यक्ष और अर्थात सीधा संबंध रहता है उसे ही हम कारक कहते हैं। कारक के विभक्ति भी होती है, सात विभक्ति होती है, प्रथमा, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी और सप्तमी। तो बच्चों, इस पाठ में प्रथमा विभक्ति आकारांत पुल्लिंग शब्द का प्रयोग तीनों वचनों में किया गया। तीनों वचनों मतलब एक वचन, द्विवचन और बहुवचन में किया गया है। और प्रश्नवाचक सर्वनाम कह, कौ के दूसरे सर्वनाम जैसे सह, तौ, ते की तरह ही होते हैं। तो बच्चों आओ अब इस पाठ को हम लोग पढ़ें। बच्चों, इसका मैंने जिस प्रकार नंबरिंग दे दिया है उसी प्रकार आप लोग बुक में नंबर देकर इसका अर्थ को हम लोग समझेंगे। छात्र पठति मतलब ये एक वचन में, मतलब एक छात्र, एक विद्यार्थी पढ़ता है। कह पठति, कौन पढ़ता है? छात्र पठति, इसका अर्थ है विद्यार्थी पढ़ता है। दूसरा है छात्रो पठत, ये द्विवचन में है, दो छात्र पढ़ते हैं। चित्र में हम लोग देख रहे हैं दो छात्र पढ़ते हैं। कौ पठत, कौन दो पढ़ते हैं? छात्रो पठत, दो छात्र पढ़ते हैं। छात्रा पठंती, ये बहुवचन में है, मतलब दो से अधिक है। इसका अर्थ है विद्यार्थी पढ़ते हैं। के पठंती बहुवचन में है। दूसरा के पठंती, कौन पढ़ते हैं?
छात्रा पठन्ति, विद्यार्थी पढ़ते हैं। चौथा नंबर देखेंगे, अत्र कः खेलति, यहाँ कौन खेलता है? अत्र मतलब यहाँ, यहाँ कौन खेलता है? बालक खेलति, लड़का खेलता है। अत्र के खेलन्ति, यहाँ कौन खेलते हैं? खेलन्ति खेलते हैं। अत्र बालकः खेलन्ति, यहाँ लड़के खेलते हैं। छठा नंबर देखेंगे, कः खादति, कौन खाता है? वानरः खादति मतलब बंदर खाता है, बंदर एक वचन है, वानरः खादति। सेवेंथ नंबर में देखेंगे, के खादन्ति, कौन खाते हैं? वानरः खादन्ति, बंदर खाते हैं। ये बहुवचन में है, वानरः खादन्ति, बंदर खाते हैं। एट्थ नंबर है, एष कः मतलब यह कौन है? एष गज, यह हाथी है। गज चलती, हाथी चलता है। नाइन्थ नंबर है, एते के, अर्थात ये सब कौन है? एते गजा, ये सब हाथी है। गजा चलंती, हाथी चलते हैं। ये बहुवचन में इसलिए है, गजा चलंती, हाथी चलते हैं। अब हम लोग देखेंगे इलेवन टेंथ नंबर, क गर्जति, कौन गरजता है? ये एक वचन में इसलिए कौन गरजता है? सिंह गर्जति, शेर गरजता है। तत्र सिंहो गर्जता, इसका अर्थ हुआ वहाँ दो शेर गरजते हैं। ग्यारहवा नंबर है, के गर्जंती मतलब कौन गरजते हैं? सिंह गर्जंती मतलब सिंह गरजते हैं या शेर गरजते हैं, मतलब ये बहुवचन में दो से ज़्यादा है तो इसलिए हो गया सिंह गर्जंती मतलब शेर गरजते हैं।
एष कः मतलब यह कौन है? एष अश्व, यह घोड़ा है। अश्व मीन्स घोड़ा। अश्व धावती, घोड़ा दौड़ता है। थर्टीन नंबर है, एते के, ये सब कौन है? एते अश्वा, ये सब घोड़े हैं। अश्वा धावंती, घोड़े दौड़ते हैं, ये भी बहुवचन में। एष पिक, यह कोयल है। पिक कुजती मतलब कोयल कूकता है या कूकती है, दोनों ही इसका अर्थ में होगा। पिको कुजता मतलब दो कोयल कूजते कूकते हैं। पिका कुजंती, कोयल कूकते हैं। फिफ्टीन नंबर है एष शुक, यह तोता है। शुका मीन्स तोता। शुक वदति, तोता बोलता है। सुको वदत, दो तोते बोलते हैं। सुका वदंती मतलब बहुवचन में है यह शुका, तोते बोलते हैं। बच्चों, जिस प्रकार मैंने इसका अर्थ बताया है, ठीक उसी प्रकार नंबर दे दे के आप लोग इसका हिंदी मीनिंग लिखिएगा, जैसा मैंने यहाँ इस कॉपी में लिखा है। नंबर वन टू थ्री का अर्थ यहाँ लिख दिया है, ठीक इसी प्रकार देखकर सबसे पहले संस्कृत शब्द, उसके बाद उसका अर्थ लिखना है। बच्चों, आप लोग पहले भी लिख चुके हैं, आप लोग जानते हैं सबसे पहले संस्कृत वाक्य, उसके बाद उसका हिंदी अर्थ लिखना है। बच्चों, यहाँ पर शब्दार्थ दिए गए हैं, कठिन शब्द और उनके अर्थ। ये छात्रों, ये विद्यार्थी द्विवचन में है, पठत पढ़ते हैं या पढ़ती है, इसे अच्छी तरह से याद कर लेना है और इसे अपने स्कूल की संस्कृत की कॉपी में लिखना है। बुक का अगला एक्सरसाइज हम लोग अगली वीडियो में हम लोग देखेंगे।